नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज चैनल में आप सभी का स्वागत है। जौनपुर के नौपुरवा बक्सा थाना क्षेत्र के सरौली गांव में मंगलवार की सुबह बाप बेटी का शव जैसे ही घर पहुंचा, परिजनों में कोहराम मच गया। थोड़ी ही देर में देखते देखते सैकड़ों लोगों की भारी भीड़ मृतक के घर पहुंच गई। उधर सुरक्षा की दृष्टि से छह थानों की फोर्स के अलावा पीएससी के जवानों को भी तैनात कर दिया गया। सिंगरामऊ थाना क्षेत्र के मल्लूपुर गांव में पिता कृपा शंकर यादव के साथ अपने बेटों से मिलने पहुंची प्रतिभा यादव शायद स्वप्न में भी नहीं सोची होगी कि अब बेटा किशन व छोटू को देखने जाने की इतनी बड़ी कीमत उठानी पड़ेगी। ससुराल की ही चौखट पर बैठा हत्यारे की गोली से बाप बेटी की छलनी हुई शरीर पोस्टमार्टम के बाद जैसे ही शव घर पहुंचा, एक साथ दो दो शवों को उतारते देख लोगों का कलेजा दहल गया। मृतक कृपा शंकर की पत्नी उर्मिला तो अपने उजड़े सुहाग को देख तथा बगल में रखी बेटी के शव को देखते ही बेहोश हो गई। मृतक के बड़े पुत्र प्रफुल्ल यादव व छोटा पुत्र चंदन यादव का रो रो कर बुरा हाल था। मृतक के घर मौजूदा भीड़ ने हत्यारे आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग रखी तो मौजूदा पुलिस कर्मियों ने लगभग सभी नामजद की गिरफ्तारी हो जाने की बात बताई। इस दौरान बदलापुर विधायक रमेश चंद्र मिश्रा व सपा जिलाध्यक्ष लाल बहादुर यादव सहित सैकड़ों लोग मौजूद रहे। शव अंत्येष्टि के लिए रवाना होते ही पुलिसकर्मियों ने राहत की सांस ली।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइएगा।